भारत और श्रीलंका के बीच खेले जा रहे तीन टेस्ट मैचों की सीरीज में किस खिलाडी को मिलेंगा Man of the Series का खिताब हम आपको बताते हैं ये खिलाडी है Man of the Series के प्रबल दबेदार भारतिय कप्तान विराट कोहली टीम के लिए काफी एहम है उन्होंने श्रीलंका के खिलाफ अपने टेस्ट करिया का पांचवा दोहरा शतक लगाया और क्रिकेट के कई पूर्व दिगजों को पीछे छोड़ दिया दूसरे टेस्ट मैच में भारत ने श्रीलंका को एक पारी और 249 रन से हरा दिया यह भारत की बहुत बड़ी जीत है कोहली ने पहले टेस्ट में 104 तथा दूसरे टेस्ट में 213 विराट ने दोनों मैचों में कुल 317 रन बनाए दूसरा, चेतेश्वर पुजारा टीम इंडिया के नए रिकॉर्ड पुरुष है वह हर दूसरे मैच के साथ नया की इर्तिमान अपने नाम करते जा रहे है नागपुर टेस्ट के दूसरे दिन पुजारा ने साल 2017 में टेस्ट क्रिकेट में अपने 1000 रन पूरे कर लिये चेतेश्वर पुजारा ने दोनों मैचों में कुल 217 रन बनाए भारत की ओर से सबसे ज्यादा शतक लगाने के मामले में पुजारा सयुक त्रूप से दसवे नंबर पर पहुंच गए है तीसरा, टीम इंडिया के अनुभवी बलेबाज मुरलीवी जय ने श्रीलंका के खिलाफ नागपूर टेस्ट के दूसरे दिन ओपन इंड करते हुए टेस्ट में अपना दसवा शतक जमाया विजय ने दस महीन के बाद टीम में वापसी की और आते के साथ ही अपना जलवा दिखा दिया विजय ने 128 रन बनाये यदि विजय तीसरे टेस्ट में 12 शतक लगाया तो वे ये खिताब अपने नाम कर सकते है चोथा अश्विन ने अपनी जादूई फिरकी से नागपूर में श्रीलंका से चल रहे टेस्ट की पहली पारी में चार श्रीलंका एबलेबाजों को अपना शिकार बन या वहीं दूसरी पारी में भी अश्विन ने चार विकेट चटके नागपूर टेस्ट माइच अश्विन अपना आठवा विकेट लेते ही क्रिकेट इतिहास में सबसे तेजी से 300 विकेट लेने वाले पहले गिंग बाज बन गए दोस्तो आपको ये विडियो अच्छी लगी हो तो इसे लाइक, शेर और कॉमेंट करें और क्रिकेट की हर खबर के लिए हमारा चैनल सबस्क्राइब करें धन्यबाद